आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है teleost fishes are differentiated externally from elasmobranch fishes by, यानी जो टेलोस्ट फिशेस होती है वो एक्सटर्नली elasmobranch से कैसे डिफ्रेंशिएटेड कर सकते हैं, हम उसको कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम teleost fish की बात करें तो टीलियोस्टाई जो है वो सब क्लास है अंडर ऑस्टिक्थिस, यानी क्लास ऑस्टिक्थिस, क्लास ऑस्टिक्थिस और सब क्लास जो है वो टेलोस्टाई, और इसी टेलोस्टाई के अंदर आती है teleost fishes, ठीक है। और अगर हम on the other hand elasmobranchs की बात करें, elasmobranch की बात करें अगर हम, तो elasmobranch जो है वो आती है, वो एक सब क्लास है अंडर कॉन्ड्रिक्थिस, कॉन्ड्रिक्थिस सब क्लास जो है वो कौन सी है, elasmobranch, ठीक है। तो हमने देखा कि जो टीलियोस्टाई है वो क्या है, एक बोनी फिश है, यानी बोनी फिश की सब क्लास है। और ऑफ कोर्स जो elasmobranch है वो किसकी क्लास है, कॉन्ड्रिक्थिस की, और इसमें आएगी कार्टिलेजिनस फिशेस, ठीक है। तो बेसिकली क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि कैसे हम एक बोनी फिश को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं externally from a cartilaginous fish, ठीक है। तो अब हम ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा एंडोस्केलेटन। ये ऑप्शन गलत है क्योंकि अगर हम एंडोस्केलेटन की बात करें तो एंडोस्केलेटन तो फिश की बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है और हमें एक्सटर्नली बताना है कि हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ना कि फ्रॉम द इनसाइड फीचर। तो ऑप्शन हमारा गलत है। सिमिलरली नेक्स्ट ऑप्शन है एक्सोस्केलेटन, ये भी गलत है क्योंकि फिशेस के अंदर एक्सोस्केलेटन जो है वो प्रेजेंट नहीं होता है, एज एक्सोस्केलेटन डर्मल स्केल्स जो होती है वो प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास ओपरक्यूलम, ये ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि अगर हम ओपरक्यूलम की बात करें तो क्लास कॉन्ड्रिक्थिस के अंदर यानी कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर ये ओपरक्यूलम यानी गिल कवर जो है ये एब्सेंट होता है। ऑन द अदर हैंड अगर हम ऑस्टिक्थिस की बात करें तो ये ओपरक्यूलम जो है ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो इससे हम एक्सटर्नली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कौन सी फिश बोनी है और कौन सी कार्टिलेजिनस है, क्योंकि कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर यानी elasmobranchs के अंदर जो ओपरक्यूलम होता है जो कि गिल कवर होता है वो एब्सेंट होता है और बोनी फिशेस के अंदर गिल कवर या ओपरक्यूलम प्रेजेंट होता है। तो एक्सटर्नली हम इसके थ्रू क्या कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं teleost fish को elasmobranch fish है। तो ऑप्शन हमारा क्या है, सही है।
नेक्स्ट ऑप्शन है स्ट्रीमलाइन बॉडी, जो कि गलत है क्योंकि दोनों की ही बॉडी जो होती है कार्टिलेजिनस और बोनी फिशेस की, दोनों की बॉडी स्ट्रीमलाइंड होती है, तो ये गलत ऑप्शन है हमारा। तो हमारा करेक्ट आंसर है यहाँ पर option three operculum, that is teleost fish is differentiated externally from elasmobranch fish by operculum. Option three जो है वो हमारा करेक्ट है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।